नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का cgpsc knowledge hub के इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ी भाषा के ही अंतर्गत भाषा और व्याकरण में अनेक शब्दों के लिए एक शब्द जो होते हैं उनके बारे में। इससे आप छत्तीसगढ़ी में अपने नॉलेज को भी बढ़ा सकते हो, साथ ही साथ जो परीक्षा में उपयोगी जो तथ्य है उन पर भी इसमें काम आ जाता है। कभी-कभी आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ देता है, तो मैं ऐसे ही सोर्स जो है हमारा विनय कुमार पाठक जी के पुस्तक से इसको आप सभी के लिए जो है वहां से संकलन करके लाई हूं। बिल्कुल आप अंत तक देखिएगा, आपको अच्छा भी लगेगा और साथ ही ऑथेंटिक बुक से है तो हो सकता है डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन भी आ जाए। आपके सुपरवाइजर है, छत्तीसगढ़ पीएससी की परीक्षा है, चाहे आप क्या देने वाले हो, उसके अलावा vyapam की कुछ कुछ परीक्षाएं जो रहती है उसमें छत्तीसगढ़ी भाषा अगर पूछा जाता है तो बिल्कुल वहां पे काम आइएगा। इसके साथ साथ आपके छत्तीसगढ़ी के जो नॉलेज है उसको भी बढ़ाने में ये वीडियो हेल्प करेगा। चलिए जल्दी से लाइक कर दीजिएगा और छत्तीसगढ़ी भाषा का है तो बिल्कुल आपको जानने की भी जरूरत है किसको क्या बोलते हैं। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द क्या होता है, जब आप किसी सेंटेंस के लिए एक शॉर्ट शब्द का प्रयोग करते हो तो वही कहलाता है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। बिल्कुल अगर पसंद आएगा वीडियो तो लाइक जरूर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। चलिए फर्स्ट में देखते हैं देर से अवैया। अब देर ले अवैया का कहलाही? अबेरहा। देर ले अवैया मतलब अबेरहा। आंख के किसे संकेत करके करने वाला, कुछ आंख से जो संकेत करते, या आंखी ला मरैया या आंख मारने की क्रिया का कहलाही? तो अखियाना, याद रखिएगा। जेखर थाह नहीं मिले, जेखर जेकर थाह नहीं मिले का कहलाही? अनथाह, मतलब जिसका थाह नहीं मिलता वो क्या है? अनथाह है। अक्षय तृतीया का पर्व या अक्ष, अक्ति, अक्ति, अक्ति जिसका नाम दिया जाता है हमारे यहाँ, वर्ष का नौवां माह माघ जिसको हम क्या कहते हैं? अघन माह। अभी देखोगे अघन गुरुवार का पूजा करते हैं। अचार रखने के लिए प्रयुक्त मिट्टी का काला घड़ा क्या कहलाता है? आ, जो इसको अचार को अथान कहा जाता है छत्तीसगढ़ी में, और इसको रखने का घड़ा कहलाता है अथानी। आधा कहा हुआ क्या कहलाएगा? अधकहा। आधा खुला हुआ अधखुला। कृषि भूमि को खेती के लिए किसी अन्य व्यक्ति को आधे में देना, आप लोग को पता होगा आधे में हम देते हैं, क्या कहलाता है? अधिया, ध्यान रखिएगा। आठ पैरों वाला क्या कहलाई? अठगोड़िया। आग में सेकी गई मोटी रोटी अंगाकर। आग में मूत्र करने के, के समान शरारती, मतलब अगमुत्ता जिसको बोलते हो ना, आगी मुतरा या अगमुत्ता, जो आग में मूतने के समान जैसे शरारती है तो अगमुत्ता। शरीर को गीले कपड़ों से पोंछना क्या कहलाता है? अंगोछना। ऐसे देखे होगे ना बचपन में आपकी दादी नानी, ला बेटा तुला अंगोछ देता हूँ, ऐसे करके गर्मी के दिन में मेरी दादी जैसे करती थी। बिन बताए बात ला जनैया, ले भाई वो तो बिना बताए बात ला जान लीस तोर, मतलब काय है? अगम जानी।
अकाल के समय, अकाल के समय, समय को क्या कहते हैं? समी, तो याद रखिएगा इसको अकाल दुकाल कहते हैं। पानी और कीचड़ में लगातार काम करने के कारण आपके हाथ पांव में कुछ घाव हो जाते हैं। पैर में देखिएगा, इसको क्या कहते हैं? केंदुआ, केंदुआ, केंदुआ खाना। हर चीज बात में मीन मेट निकलैया आदमी क्या कहलाएगा? अरे ये अच्छा नहीं है, वो अच्छा नहीं है, ऐसा नहीं है, वैसा नहीं है, मीन मेट निकलैया का कहलाही? तो किचकिचा या छिनमिनहा। चपटा नाक वाले या चपटी नाक वाली लड़की का कहलाही? छेपकहा या छेपकी। चपटा नाक वाला है तो छेपकहा, चपटी नाक वाली है तो छिपकी ही। उसके बाद आते हैं और भी है विवाह के रस्म जिसमें कलश रखने के लिए देवालय से मिट्टी लाई जाती है। मतलब ये तो पता होगा ना आपको, कलश रखने के लिए मिट्टी लाते हैं। चुलमाटी गाना भी आता है ना, तोला माटी कोड़ेला नहीं आए धीरे धीरे, वही वाला है चुलमाटी, याद रखिएगा। जेखर आंखी में चिपरा रहिथे जी का कहलाही? जिसके आंख में चिपरा पड़ा रहता है, चिपराहा, छी चिपराहा है ना, चिपरा चिपरा रहता है। लकड़ी की या धातु का बने अनाज मापने का पात्र, लकड़ी या धातु से जो बनता है काठा। प्रसूतिका है, ये प्रसूतिका लिखा गया है। प्रसूतिका स्त्री को पिलाया जाने वाला एक काढ़ा औषधि रहता है। कांके पानी सुने होंगे, कांके पानी पिला देवा, ऐसे करके छेवरहीन ला, छेवरहीन मतलब प्रसूतिका स्त्री। सुखाई हुई हरी सब्जी क्या कहलाती है? सुखाई हुई हरी सब्जी का फल या हरी सब्जी खोइला। पशुओं के पैरों के नीचे जो कठोर भाग रहता है, पशु के पैर का नीचे या पशु का पांव खुर कहलाता है, और उसी खुर पर होने वाला रोग कहलाता है छत्तीसगढ़ी में खुरहा रोग या चपका रोग, इसको खुरपका भी कहा जाता है, याद रखिएगा। विवाह के समय कन्या पक्ष के लोग क्या कहलाते हैं? घर आती। देखे होगे ना आप किस पक्ष के हैं, एक मीम्स आता है ना तो बोलते हैं घर आती, ये तो बर्थडे पार्टी है, वैसे ही है, घर आती है विवाह में कन्या पक्ष के लोग घर आती, वो मीम्स है जो मैं बता रही थी, आजकल चल रहा है करके। हमेशा घर में रुकने रहने वाला क्या कहलाएगा? घर खुसरा, एकदम घर खुसरे टूरा है, एकदम घर खुसरी टूरी, मतलब जो दिन भर घर में ही रहता है, जैसे आजकल मैं हो गई हूँ, घर में ही घुसी रहती हूँ। गांव के प्रमुख या धनवान व्यक्ति की पत्नी क्या कहलाएगी? गौटनिन, ठीक है, गौटनिन, गौटिया, गौटिया की बीवी गौटनिन। आग जलाने या रखने के लिए मिट्टी का बना कटोरा नुमा पात्र क्या कहलाता है? सुने होंगे गोरसी, जिसपे आप आग तापते हो। रबर की पट्टी बंधी दो शाखाओं वाली लकड़ी जिसकी सहायता से कंकड़ को फेंका जाता है, ये छत्तीसगढ़ी में कहलाता है गुलेल। देखे होंगे बंदर मारने के लिए, चिड़िया मारने के लिए, भगाने के लिए यूज करते हैं हम। ग्राम सभा के लिए निर्मित सार्वजनिक स्थल, छत्तीसगढ़ी में इसको गुड़ी कहा जाता है, जहां पे पंचायत बैठती है। विवाह के समय जो विदाई की रस्म होती है उसको छत्तीसगढ़ी में गौना कहा जाता है। हिंदी पूछे या छत्तीसगढ़ी भाषा में लिखे, जो आंसर होगा अनेक शब्दों में एक शब्द, तो वो एक शब्द हमेशा छत्तीसगढ़ी में लिया जाएगा। अगर आप छत्तीसगढ़ी पढ़ते हैं, आप चाहे पीएससी देते हैं, vyapam देते हैं, आपको सब जगह मिलेगा। सुपरवाइजर का आप जो है भाग तीन वाला पेपर को देख लीजिए, जहाँ जहाँ पे हिंदी के साथ साथ छत्तीसगढ़ी भाषा का ज्ञान दिया है, उसमें भी अनेक शब्दों के लिए एक शब्द आपको पढ़ना है। विवाह के समय कलाई में बांधे जाने वाली धागा क्या कहलाता है? कंकन। बोलते हैं ना कंकन छोड़ना, जब विवाह हो जाता है तब इसको छोड़ा जाता है, वर द्वारा वधु का, वधु द्वारा वर का। बेवक्त खाते रहने वाला आदमी कचर्रा, कचर कचर दिन भर खाते रहता है।
एक ही बात को घुमा फिरा कर बोलने वाला, बोलना क्या है? चंदोरना है। मतलब एक ही बात को आप बार बार जो है घुमा फिरा के बोल रहे हैं, लगभग लड़कियों का आदत रहता है, ठीक है, इसको बोलते हैं चंदोरना। चमड़े की लंबी पट्टी जिससे लाठी को बांधा जाता है क्या कहलाता है? चमेटा कहलाता है। इसके अलावा बने बने अच्छा अच्छा खवैया का कहला ही तो चिकन मुहा, चिकन मुहा एकदम चिकना चिकना खाने वाला। विवाह का एक रस्म जिसमें कलश रखने के लिए देवालय से मिट्टी लाई जाती, चुलमाटी रिपीट हो गया है। वर्षा ऋतु का चार महीना, वो चार महीना का कहलाता है चौमास, सीजी में चौमास ही बोलते हैं। बार बार सोने वाला व्यक्ति जपर्रा, जैसे मेरा एक फ्रेंड है उसको मैं बोलती हूँ जपर्रा, है ना, वो मजाक में बोलते हैं, पर बार बार जो सो जाए उसको बोलते हैं हम जपर्रा। पौष पूर्णिमा को मनाया जाने वाला छत्तीसगढ़ का प्रसिद्ध त्योहार छेर छेरा, याद है? छे-, छेरा कोठी के धान ला हेरते हेरा, जबे देवे तबे टरन, है ना, वही छह। छह माह पश्चात कोई भी क्रिया कर्म करने करते हैं हम, वो कर्म संस्कार क्या संस्कार क्या कहलाता है? छह मसी, छह मसी ये कहलाता है। उसके अलावा शिशु के जन्म के समय छठी, छठे दिन का रस्म, छठी पता है, छठी बरही बारह दिन है, बरही छठा दिन है तो छठी। नाक का सुखा रे मच्छी, है ना, अच्छी से याद रख लेना, छेछन, राग का सुखा रे मट, ये सभी विनय कुमार पाठक ने संकलित किया है। मैंने उनसे सिर्फ वहां से उनकी बुक से ये प्रेफरेंस लिया है क्योंकि उनका बुक ऑथेंटिक है, सभी को पढ़ना चाहिए। सिर में जटा हो, यानी कि वट वृक्ष की ला-, जो शाखाएं हैं उनको भी, और जिनका सिर में देखना जटा बन जाता है, कई लोग जो है अच्छे साफ सफाई नहीं करते तो पूरा गुथा जाता है, इसी को बोलते हैं जटहा। जिसके सिर में जट, जटा बना हो वो जटहा है। जो what वृक्ष जिसके शाखाएं निकलती हो, जड़ी से जड़ी से निकल रही हो, ऐसे जड़ी तक ऐसे फैल रही हो, वो जटहा है। सिर से मतलब शाखाएं निकलने लगती, जड़ टाइप का जो निकल, जड़ निकलने लगता है, शाखा नहीं बोलना चाहिए, जड़ निकलने लगता है, उसको बोलते हैं हम जटहा। अनाज पीसने या दरने के लिए घरों में प्रयुक्त की जाने वाली पत्थर की चक्की क्या कहलाती है? जाता। चक्कर आने के कारण आंखों में अंधेरा छा जाना क्या कहलाता है? झावा मारना, मतलब चक्कर आना मतलब झावा मारना। देवी के समक्ष बोए गए गेहूं या जौ के पौधे पर जो सूर्य की रोशनी न मिलने के कारण जो पीला पीला पौधा रहता है वो क्या कहलाता है? देवी के समक्ष बोया गया पौधा, तो ये है जवारा, जिसमें देखिएगा रोशनी नहीं मिलता, दिया वगैरह जलते रहता है। बार बार गुस्सा करने वाला टेटेरहा, हर किसी के घर में होता है, हर किसी के लाइफ में कोई ना कोई होता है जो टेटेरहा रहता है एकदम, है ना, बार बार गुस्सा करने वाला। कम पैसा कौड़ी वाला, टूट पूंजिया टट पूंजिया, ठीक है, बुरा मत मानिएगा, जैसे रहता है कहीं की वाइफ जो है टेटेरी रहती है, कहीं के हस्बैंड रहते हैं, कहीं के दोस्त टेटेरे रहते हैं, कहीं के दोस्त टेटेरी रहती है, कोई भी हो सकता है, या गांव घर के बड़े भी, ऐसा बुरा मानने वाली चीज नहीं है। कम पैसा कौड़ी वाला क्या कहलाएगा? टटपुंजिया या टुटपुंजिया। जादू मंत्र मारने वाली स्त्री, वैसे ही तो ये वर्ड यूज नहीं करना चाहिए, या मरने वाली, जादू मंत्र मारने वाली या मारने वाले के लिए टोनहा या टोनही, पर गलत वर्ड होता है, टोनही प्रताड़ना अधिनियम लागू हो जाएगा, पर छत्तीसगढ़ी में बोला जाता है, ध्यान रखिएगा। बार बार पेशाब होना महा संकट वाली स्थिति, ठनकी, ये बहुत लोग को दिक्कत होती है। एक्चुअल में बार बार पेशाब होना ये एक यूरिन इन्फेक्शन अगर आपको हुआ है तो उसका संकेत रहता है, कई बार आपको लगता है, कई बार इससे ब्लड ब्लीडिंग भी होने लगती है, थोड़ा सा ध्यान से रखिए, खासकर ठंडी के दिनों में ज्यादा होता है ये, और गर्मी में भी हो जाता है कभी-कभी, तो इसके लिए सही है नींबू पानी वगैरह पीजिए। बांस से बंधी रस्सी के ऊपर से चलकर जो करतब दिखाते हैं उनको क्या बोलते हैं हम? तो बांस है, बांस रखा हुआ है, रस्सी जैसे बंधी हुई हो, उस पर चलते देखना, करतब दिखाते हुए कोई लड़की चलती, छोटी बच्ची या लड़का चलता है, उसको क्या बोलते हैं? तो लड़का रहेगा तो डंचंगा और लड़की रहेगी तो डंचंगी। इसलिए देखिएगा कोई लोग अति करते हैं तो डंचंगा डंचंगी बोल देते हैं। आज मैंने थोड़ा बड़ा फॉन्ट लिया है, कई लोग बोलते हैं दिखता नहीं है। 144 में आप सेट किए रहते हो मैडम लोग सर लोग, थोड़ा बढ़ा लिया करो, 360 तक रख के देखा करिए, एकदम क्लियर दिखेगा। तीन जन नोनी के बाद जन्मे बाबू का कहलाही? तो तीन जन नोनी के बाद यानी कि तीन लड़कियों के बाद जन्मा बाबू यानी कि लड़का क्या कहलाएगा? तीतरा। और सेम तीन जन बाबू के बाद के जन्मे नोनी का कहलाही तो तीतरी, तीतरा तितरी, याद रखिएगा। थरर मरर करैया का कहलाएगा? थरमरहा, मतलब बेचारा थोड़ा सा डोल मटोल इधर उधर हिलते रहता है, थरर मरर होते रहता है, थरथर आते रहता है शरीर उसका, तो थरमरहा। रोपा पर तैयार करे पौधा, रोपण के लिए तैयार करे गए पौधा क्या कहलाएगा? थरहा कहलाएगा। घोड़ा मन के देखैया, घोड़ों को देख रेख करने वाला थनवार कहलाएगा। गांव में मवेशी मल्ला राखे के जगह जहां पे मवेशियों को इकट्ठा करके रखा जाता है दईहान कहलाता है, या इसको खेर का डांड भी कहा जाता है, दईहान या खेर का डांड। दूसर बिहाव करे वाला या दूसर बिहाव करे वाली, तो करे वाला है तो दूजा, और लड़की है अगर दूसरा शादी करने वाली तो दूजही। नांगर चलैया क्या कहलाएगा? नंगरिहा कहलाएगा, याद रखिएगा। मृत्यु संस्कार के तेरहवें दिन की रस्म तेरही, खाने पीने चल देते हैं लोग। धोती की कांच, धोती का वह भाग जिसको कमर में खोचा जाता है या खोसा जाता है, इसको बोलते हैं हम तोलगी। चमड़े की रस्सियों को गूंथ कर बनाया गया जूता, ये कहलाता है भंदई। जूता के लिए विशेष शब्द यूज किया जाता है भंदई, कई बार कोई पूछा गया ये प्रश्न है। निःशुल्क भोजन पता है, भंडारा बैठ जाएंगे खाने सबके सब, है ना, हम भी खाते हैं, ऐसा नहीं है या कभी नहीं गए हैं ऐसा भी नहीं है। शिव अभी देखिएगा शिवरात्रि के समय शुरू हो जाएगा, हनुमान जिस समय जयंती होता है उस समय शुरू हो जाता है, टेस्टी लगता है खाना भंडारा, ठीक है, जाना चाहिए कभी कभी, हर चीज को एंजॉय करना चाहिए लाइफ में। विवाह का एक रस्म जिसको, जिसमें जो है गाली देती है, दे दे के गीत गाया जाता है, तो इस गीत को क्या कहा जाता है? विवाह की रस्म है जिसको, जिसमें गाली वाली गीत की जाती है, तो वो गीत, उस गीत को क्या कहा जाता है? वो गाली गीत क्या कहलाता है? तो भड़ौनी गीत, भड़ा जाता है, मतलब गाली, गाली गलौच नहीं है, थोड़ा मजाक मस्ती में उल्टी पुल्टी बातें बोली जाती है। सूर्य की तेज रोशनी के कारण जो भूमि पे होने वाली तपन है ये कहलाती है भोंभरा। देखिएगा गर्मी के दिन में मना किया जाता है, भोंभरा जरही बाहर झन निकल, तो घर मारे चुपचाप, तीर, तीर में जाके चुपचाप बैठे रहा, भोंभरा जरही बाहर झन निकल भी, ऐसे बोलते हैं ना, घर में ऐसा बोलते हैं। देखिएगा गर्मी के समय में जब लू वगैरह चलते रहती है। जमीन के फटने से निर्मित होने वाला गड्ढा भोरका, भोरका हो गए देख के चलबे, है ना। गेहूं आटे से बनाया जाने वाला मीठी रोटी मालपुआ।
मुंह में पानी आ गया होगा कुछ लोगों के। खेत में पानी निकासी के लिए बनाया गया रास्ता ये कहलाता है मुही। बीच में देखे होंगे आप, एक जगह से दूसरी जगह पानी भेजना है या बाहर पानी निकालना है तो मुही बनाई जाती है। दूध पियैया लइका के महतारी का कहलाही लइकोरहिन। बीच बीच में जबरदस्ती बात करने वाला लपरहा, जैसे आप दो लोग के बीच बात चल रही है, जैसे मान लीजिए मैं हूँ, आप है, आप हम दोनों बात कर रहे हैं, कोई तीसरा आके बार बार जो है उसको उंगली कर रहा है या टांग लड़ा रहा है, बोल सकते हो, गलत वर्ड यूज नहीं कर रही हूँ मैं, मतलब एक बीच में आके टोक टाकी करना, ये कहलाता है लपरहा। या लड़की है तो लपर ही बोल देते हैं। कृषि भूमि को खेती के लिए किसी अन्य को किराए में देना, एक साल के लिए देना जो है, एक फसल के लिए एक साल के लिए, उसको रेगहा कहा जाता है। याद रखिएगा, कृषि भूमि को हम देते हैं किराए पे तो रेगहा, किसी को आधे भाग के लिए देते हैं, आधे भाग के बदले दिया जाने वाला तो अधिया है, लेकिन किराए पर या लीज पर जब देते हैं तो रेगहा कहलाता है। आषाढ़ पक्ष द्वितीया को मनाया जाने वाला पर्व रक्त द्वितीया। इमली का नमक मिर्च कूट कर बनाया गया खाद्य विशेष लाटा कहलाता है। एकदम नमक मिर्ची धनिया वनिया कूट काट के बनाए रहते हैं, एकदम पूछो मत, लाटा है ना, छत्तीसगढ़ी लॉलीपॉप, याद रखिएगा, इसको बोला जाता है ना बकायदा छत्तीसगढ़ी लॉलीपॉप। बंटवारा करने के लिए डाली जाने वाली चिट लाखा बांटा होता है, तो लाखा याद रखिएगा इसको। उसके बाद जिसके मुंह से लार टपकती हो तो लरहा है। प्रसव के तुरंत बाद परंतु मासिक धर्म के पूर्व घर गर्भ ठहरने से उत्पन्न शिशु क्या कहलाता है? ये बहुत लोग के साथ होता है आजकल, ये मेरे खुद के जानने में तीन चार केस हो चुके हैं। लम्हा, जो लम्हा बच्चा होता है, ये क्या होता है कि महिलाओं को क्या होता है, देखिए ये सामान्य सी बात है, इसमें किसी को बुरा मानने वाली चीज नहीं है। जब वो गर्भावस्था में रहती है उनको मासिक धर्म नहीं होता, लेकिन जब वो शिशु उत्पन्न करती हैं तो कुछ महीने तक ये मासिक धर्म नहीं होता है, अचानक फिर वो स्टार्ट होता है। लेकिन कई लोग के साथ ऐसा होता है कि मासिक धर्म पूर्व होने से पूर्व ही उनको दोबारा गर्भ ठहर जाता है, तो इससे उत्पन्न बच्चे को लम्हा कहा जाता है। पहली बार ससुराल जाने पर नवाहिता के साथ लोग जो जाते हैं, सेवा हेतु भेजी जाने वाली महिला क्या कहलाती है? लोकड़हीन। सब जो महिला है, लड़कियां हैं, अपने आप के साथ तो लेके जरूर गए होंगे, लोकड़हीन है ना, याद रखिएगा। चुपे चाप सामान ला सलटा देना, अचानक से बात चला चुप चुप सलटा दिए, सलटहा। भुना हुआ दाना होर्रा जरूर खाए होंगे, तिवरा का, चना का। भोजन के उपरांत शेष बचा चावल का जूठा दाना क्या कहलाता है? सीथा कहलाता है। सब्जी के लिए धूप में सुखा कर रखी गई भाजी क्या कहलाता है? सुक्सी। सुक्सी भाजी या सुक्सा भाजी, सुस्की भाजी क्या बोलते हैं, सुस्की भाजी या सुक्सी भाजी। आग में भुनी हुई मछली तो सुस्का, सुक्सा मछली, सुक्सा मछली, ठीक है। सु, सुक्सी क्या है? भाजी है, और सुक्सा क्या है? मछली है। पलाश के जड़ आदि से बनी माला जो मोरपंख लगा के जो है गाय या भैंस के गले में पहनाया जाता है एकादशी के अवसर पर, खासकर सुहई, कई बार पूछा गया है क्वेश्चन को। बैलगाड़ी के जुड़े बैलगाड़ी के जुड़े में दोनों किनारों पर लगाई जाने वाली लोहे की लंबी किल, यानी कि इसको दो जो रहते हैं लोहे की किल लगी रहती है, तो याद रखिएगा इसको सुमेला कहा जाता है। बिना तेल के नमक डालकर बनाया गया अचार क्या कहलाता है? नुनचरा।
नुनचरा खाए है। चला, पानी का पातर क्या है? पनियर, ठीक है। आज के साग तो एकदम पनियर है, ऐसा करके बुराई भी किए होंगे, तो पानी का जो ज्यादा रहता है मात्रा में तो पनियर कहा जाता है। दहेज में दिया जाने वाला पांच किस्म का बर्तन कई बार क्वेश्चन आ चुका है, पच्छर, पच्छर बोला जाता है, पंचर, ठीक है, याद रखिएगा, पच्छर बर्तन, अलग अलग जो धातु रहते हैं उनका दिया जाता है। अब्बड़ गोटकार, ज्यादा बात करने वाला, पुछ पुछा है, एक ही बात को बार बार बोलने वाला, जो एक ही एक बात ला बार बार बोलैया आदमी, वो पुचर्रा है। बातों बातों में फंसा कर रखने वाला, जो आपको बातों बातों में उलझा कर रखता है, वो है बिल्होरना या बिलोरना कहलाता है वो वर्ड, ठीक है। आपको फंसा रहा है मतलब आपको बिलोर रहा है, लेकिन आपको एक ही बात बार बार बोल रहा है तो पुचर्रा है। और अब्बड़ गोटकार जो बहुत ज्यादा बात कर रहा है तो पुछ पुछ है। हंसी मजाक करैया तो मजखिया आदमी, मजखिया टाइप का। मारे बर तैयार रहा रहैया मरकनहा, देखना घर वाले लोग बोलते हैं वो टूरा अब्बड़ मरकनहा है, बच के रही बे, जावे मत ओखर घोर कोती, ऐसे बोलते हैं। देखना कि आप छोटे रहोगे, बच्चे रहोगे, जरूर समझाते हैं घर वाले, मरकनहा टूरा है मत जाना, मतलब मारे बर तैयार रह भैया। मिचमिचात आँखी वाला मिचमिचा, दिन बार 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 ऐसे सिच पलक छपकाने वाला। वैसे कई लोग की आदत होती है, कई लोग को जैसे है आ, लाइट से परेशानी होती है, जैसे हमारे ऐसे लोग को लाइट से परेशानी होती है, लेकिन कई लोग ऐसे जानबूझ के बार बार, बार ऐसे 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 करके बहुत ज्यादा छपकते हैं, तो मिचमिचा। जो मूल नक्षत्र में पैदा हुआ हो मूलहा। फसलों के पौधे के भीतर जो बाली की रचना होना, इसका मतलब ये है जब पौधा निकलता है अचानक बाली फूटने लगती है, उसको कहा जा, जाता है पोटरियाना। ये गर्भाधारण करने की स्थिति होती है जब पौधा गर्भाधारण करता है। लकड़ी को छेद करने के लिए प्रयुक्त औजार पटासी, ये लकड़ी को छेद करने के लिए करते हैं। दाह संस्कार के समय पांच पांच लकड़ी डालने की रस्म, ये पंच लकड़िया कहलाता है, हर घर से देते हैं। उसके अलावा यहाँ पे भीग के निमित्त धनिया, आटा और शक्कर से बनाया गया प्रसाद, मतलब यहाँ पे भोग है, सॉरी ये भोग के निमित्त धनिया, आटा और शक्कर से बनाया गया प्रसाद पंजरी कहलाता है भोग के लिए। उसके अलावा भोग ही है ये, ये मिसप्रिंट हुआ है थोड़ा सा। भोग के निमित्त दूध, दही, घी और शहद शक्कर को मिलाकर बनाया जाने वाला पेय, ये कहलाता है पंचामृत, है ना। पंचामृत को हम पंचामृत बोलते हैं छत्तीसगढ़ी में। ब्याई गई गाय या भैंस, भैंस का जो पीला दूध है वो क्या कहलाता है, तो पेउस कहलाता है। बाह का आभूषण पहुंची, कई बार पूछा गया है पहुंची कहाँ पे पहनते हैं, तो बाह में पहनते हैं। प्रथम बार गर्भ धारण करने वाली भैंस या गाय कहलाती है बगार। छिड़का विधि से बोए गए धान की खड़ी फसल को हल चलाने की प्रक्रिया बियासी। तो मैंने कुछ शब्दों को लिया है, लगभग सौ से ज्यादा है, लगभग मैंने गिना था एक सौ सात होगा। तो ये सारे चीजें हो सकता है एज it is question में पूछ दे, इससे बहुत सारे हैं पर मैंने जितना हो सकता है लेके आया है। और बहुत अच्छा ही विनय कुमार पाठक जी ने इसका संकलन किया हुआ है, जहां से हमने लिया है। हो सकता है आपके एग्जाम में पूछते तो बिल्कुल तैयार करिए रहिएगा। और हाँ, कोशिश करिए कि आपको छत्तीसगढ़ी में बातें समझ में आए, कोई सा भी परीक्षा देनी हो, आगे चल के इंटरव्यू किसी पेपर में देना हो, जैसे छत्तीसगढ़ पीएससी जब लेता है तो काम भी आएगा। तो चलिए अभी के लिए विदा लेते हैं, धन्यवाद। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।